हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर अनुकुल कुमार और आज के इस वीडियो में हम यहां पर सीखेंगे टोटली HDRI के बारे में। सो क्वेश्चन ये है, what makes a good HDRI and how to use it correctly. So yes guys, video काफी इंटरेस्टिंग होगी, डिटेल में देख के समझना और चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बेल आइकन को दबा दो ताकि मेरी जो लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट है वो आपको मिलते रहे। वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर करना और ये अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक यानी कि कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो चलिए आज के सेशन स्टार्ट करते हैं। वेल, यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया, हम जो भी कुछ करेंगे वो करेंगे सिर्फ और सिर्फ HDRI के बारे में। चाहे आप कोई भी सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हो, आइदर वो वीरे हो, लूमियन हो या फिर माया, ब्लेंडर या फिर कोई भी, सो ऑन, राइट। आप यहां पर इस वीडियो को देखने के बाद HDRI को 100% अच्छे से समझ जाएंगे। सो ये सबसे पहले जो आपके पास मैं एक पॉइंट रखूंगा HDRI के लिए वो है यहाँ पर dynamic range. अब आप कहोगे सर ये क्या है? तो सबसे पहले यार वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करना, कोई भी टॉपिक आपको अगर चाहिए तो उसके लिए भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। वेल, बात करते हैं dynamic range के बारे में। तो यहाँ पर आपके सामने एक HDRI इमेज दिख रही होगी और अगर आप देखें तो इसके अंदर जो कॉन्ट्रास्ट है वो वेरी कर रही है, ठीक है, हर बार ये डाउन कर रहा है ना। जैसे अगर मैं आपको ये स्केच करके दिखा रहा हूं तो ये किस तरीके से यहां आते आते तक सेम HDR है, यहां आते आते तक डाउन हो गया। सो dynamic range आपको मिलता है एक HDRI के अंदर, प्लस यहां पर जो भी वेजिटेशंस वगैरह होते हैं वो सब कुछ। कुछ वेबसाइट्स में यहां पर आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा जहां से मैं खुद भी यूज करता हूं HDRI. अब यहां पर अगर मैं HDRI के क्राइटेरिया के बारे में बात करूं तो यहां पर दो तरीके के HDRI होते हैं, एक तो आपके एक्सटीरियर के लिए और एक होते हैं इंटीरियर के लिए। तो यहां पर सबसे पहले तो आपको website पर लेकर चलता हूं, one of my favourite Polyhaven. आप इस website पर जाइए जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर ब्राउज HDRI पे क्लिक करना है। सो अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर आपको टोटल दो सेगमेंट मिल जाते हैं, एक तो इंटीरियर का और यहाँ पर आउटडोर का। सो एक बार हम बात करते हैं पहले अपना एक्सटीरियर का, तो एक्सटीरियर यानी आउटडोर का। तो यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूं, क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर काफी सारे रेजोल्यूशन है जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। बट आप यहाँ पर सबसे पहले सेव करने का तरीका सीख लो। कभी भी अगर आप HDRI को सेव करते हो तो आप ये जो सोर्स इमेज दिख रही है यहाँ पर भी राइट क्लिक करके सेव कर लेना। तो एक मैं आपको करके दिखा देता हूं, जैसे मैंने यहाँ पर एक इसको सेव किया और उसके बाद एक रेजोल्यूशन डाउनलोड डाउन करके मैं इसको डाउनलोड कर लिया। अब यहाँ पर नोटिस करने वाला पॉइंट क्या होगा वो हम मैं थोड़ा सा आपको दिखाना पसंद करूंगा। सो इसके लिए हम लोग चलते हैं अपने फोल्डर पे। तो अभी आपके सामने यहाँ पर एक इमेज दिख रही है और उसके साथ ही यहाँ पर आपको इसका HDRI देखने को मिल रहा है। जस्ट मैं एक छोटा सा पॉइंट करूंगा क्योंकि मैंने बताया मैं सब कुछ डिटेल में बताता हूं, ठीक है ना। यहां पर देखिए ये इसकी इमेज है और ये इसकी फाइल है, आप यहां पर नेम चेक कर सकते हो। बट मैंने इमेज सेव करने के लिए क्यों कहा, क्योंकि आपको इस ई एक्स आर अगर सिर्फ लिखा होगा तो आप इससे जज नहीं कर पाएंगे कि ये कौन सी HDRI है। सो इसलिए यहां पर सेव करने का प्रोसेस आप सेम ही फॉलो करेंगे, ठीक है। अब यहां पर आपने यहां से डाउनलोड कर लिया, ठीक है। तो dynamic range के बारे में पता चल गया अब आपको कि dynamic range का मतलब ये है कि यहां पर आपके वेरिएशन कॉन्ट्रास्ट के थ्रू डिपेंड करते हैं। एक और इमेज के थ्रू यहां पर मैं सिखाऊंगा आपको, तो आप अगर नोटिस करें तो डिटेलिंग्स किस तरीके से कवर हो रही है। यहां पर देखो थोड़ा सा आपका लो कॉन्ट्रास्ट है, ये मीडियम है और ये हाई कॉन्ट्रास्ट है, राइट। इसकी वजह से वेरिएशंस आप देख पा रहे हो। ऐसा लग रहा है इसको देख करके ये इवनिंग टाइम का है, ये ऐसा लग रहा है कि मिड डे का है, राइट। और ये ऐसा लग रहा है कि आप बिल्कुल एक्सपोज कर रहे हैं सब कुछ, या फिर मैं ये कहूं कि ये बिल्कुल आप आफ्टरनून में रेंडर ले रहे हैं, राइट। तो इस तरीके के वेरिएशन सिर्फ और सिर्फ dynamic range वाले कंसेप्ट से हमें सीखने को मिलता है। सो गाइज यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट पर हम मूव करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर क्या होता है, रेजोल्यूशन। यस, रेजोल्यूशन भी अपना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इसमें। सो या इन सभी को आप नोट करके अपने नोट्स भी बना सकते हो, और अगर बहुत डिटेल में आपको रेंडरिंग सॉफ्टवेयर सीखना है, स्केचअप, वीरे, लूमियन, तो आप मेरे को डायरेक्टली कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, नीचे लिंक मेरा दिया गया है। वेल, यहाँ पर मैं आपको सिखा रहा हूं रेजोल्यूशन के बारे में। तो सिखाने से पहले आपको लेकर चलता हूं क्रोम पर, और यहां पर सेम HDRI हेवन के website पर आप एक पैनल देखिए यहां पर, ठीक है। आपके पास ये इस पे क्लिक करना है, इस पॉइंट पे काफी सारे dynamic range है। तो इस इमेज की मदद से मैं यही पहले समझाने की कोशिश करता हूं। सो, यहां पर देखो जो आपका बैकग्राउंड है वो दोनों सेम है, बट इधर वाला आपका ब्लर है और इधर वाले की क्लैरिटी बहुत ज्यादा है, राइट। तो यहां पर ये जो रेजोल्यूशन है ये 1K है और ये 16K है। जितना ज्यादा आप फाइल का साइज लेंगे उतना ज्यादा आपको क्लैरिटी देखने को मिलेगा, जैसे कि एकदम नेचुरल लग रहा हो। इवन आप शैडो में भी इसको फील कर पा रहे हैं यहाँ पर, राइट। तो इस तरीके के चेंजेस आपको रेजोल्यूशन में देखने को मिल जाते हैं। सेम एक और इमेज है, देखिए कितना ज्यादा यहाँ पर फर्क है। यहाँ पर जो आपके, अ, you know plants वगैरह हैं, लीव्स हैं, वो नहीं दिख रहे हैं, इवन दो शेडोज भी नहीं दिख रहे हैं। बट अगर मैं दूसरी साइड पर देखूं तो आपके शेडो काफी ज्यादा डिटेल में आ रहे हैं, ठीक है। तो आपको कभी भी हाई क्वालिटी में डाउनलोड कर, डाउनलोड करना है, और मैं रिकमेंड करता हूं कि आप मिनिमम 8K resolution download करें। जैसे मैं 8K select करूंगा, आप देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोडिंग फाइल कितनी ज्यादा हैवी हो गई है, ठीक है। सो, यहाँ पर पॉली हेवन जो है आप इनको सपोर्ट कर सकते हैं कुछ कंट्रोल देकर, अदरवाइज यहाँ पर ये टोटल ए टू जेड सारे के सारे HDR images फ्री में देते हैं। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में अगर मैं बात करूं तो आपको अपने मॉडल के अकॉर्डिंग देखना होगा कि कैसे आपको ये रिवॉल्व करना है इसको। अगर आपको वीरे के अंदर सीखना है कि कैसे यूज करते हैं, आप रिक्वेस्ट कर सकते हो, इसके ऊपर भी मैं स्पेशल डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा। सो या आप यहाँ पर देख पा रहे हैं काफी सारे पेड़ पौधे, तो आपको बेसिकली वेदर कंडीशन और उसके बाद अगर मैं बात करूं उसके सराउंडिंग में, सराउंडिंग बोले तो जो उसमें ट्रीज लगी हैं, घर बने हुए हैं, किस तरीके का चाहिए, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। बिकॉज यहाँ पर आपके पास काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं, आप देख सकते हो कुछ बड़े ट्री वाले, छोटे ट्री वाले। बात करते हैं कुछ इंटीरियर्स वाले रेंडर के बारे में, जैसे हम इनको कब यूज करेंगे। सो एग्जाम्पल के तौर पर मान लो कि एक ये आपका किचन है, एक ये मैंने जो स्क्वायर बनाई ये किचन है, ठीक है। देन हम लोग रेंडर में क्या करते हैं, आप मान लो कि इधर आपका स्लैब है, this area is your slab, right. अब यहाँ पर अगर आप कोई भी एक्सटर्नल वॉल्स नहीं देते हो, मतलब इसके आगे नहीं देते हो, और अगर आपको दिखाना है कुछ इंटीरियर, तो उस केस में हम लोग इनका हेल्प लेते हैं ताकि आपके रिफ्लेक्शंस यहाँ पर जो भी आपके कैबिनेट्स वगैरह हैं इनके ऊपर रिफ्लेक्ट हो सके। और ये बहुत ही अच्छी तरीका है ना, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। एंड या मैंने बताया, अगर आप बोलेंगे तो मैं डिटेल्ड वीडियो जरूर बनाऊंगा। सो या दिस इज ऑल अबाउट जो रेजोल्यूशन के बारे में जानना था आपको। और last but not least, well यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि एस्थेटिकली किस तरीके से ये काम करता है, जो हम लोगों ने कुछ देर पहले ही डिस्कशन किया। सो यहाँ पर आप नोट कर लेंगे पॉइंट एस्थेटिक्स। सो एस्थेटिक्स में बेसिकली क्या होता है आपका, देखिए जो हमारा ये सी का एरिया है ना, तो इसमें किस तरीके से हम लोगों ने अपना सिलेक्शन दिया और यहाँ पर रिफ्लेक्ट करवा रहे हैं, राइट, ताकि डिटेल्स काफी ज्यादा नेचुरल हो पाए, है ना। तो या आप मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं। देखिए स्काई का हम लोगों ने टोन जो दिया है और वो टोन कितना क्लासिक लग रहा है वॉल्यूमेट्री इफेक्ट यूज करके। तो दिस इज ऑल अबाउट जो यहाँ पर आपको जानना होता है किसी भी बेस्ट HDRI डाउनलोड करने से पहले। वेल, सबसे बेस्ट website है वो है पॉलीहेवन, कोई शक नहीं है, आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर रेफरेंस की मैं बात बताऊं तो आप यहाँ पर अगर नाइट व्यू पे जाते हैं तो आपको काफी सारे मिल जाते हैं, बट मैं कभी भी नाइट व्यू आपको सजेस्ट नहीं करता हूं। लेकिन नाइट व्यू के अंदर मुझे ये वाला पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। आप देख सकते हो जो भी यहाँ पर लिखा हो आप इसको पढ़ लीजिए, बट जीरो सेवन करके। तो सबसे पहले राइट क्लिक करके इसकी इमेज सेलेक्ट करके सेव कर लेंगे और यहाँ पर 16K वाला रेजोल्यूशन डाल लेंगे। इस HDRI का फायदा क्या है, बिकॉज आप देखिए इसके अंदर मुझे ब्लू टोन स्काई भी मिल जाती है, जिससे कि यहाँ पर मैं मॉर्निंग टाइम यूज कर पाता हूँ, एंड मुझे यहाँ पर इवनिंग शेड्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि यहाँ पर मैं इवनिंग टाइम का रेंडर निकाल पाता हूँ। देखिए बेसिकली एक्सटीरियर के केस में ऐसा कुछ भी नहीं होता कि आप नाइट व्यू निकालते हैं, ठीक है। तो एक्सटीरियर के केस में नाइट व्यू क्यों नहीं निकालते, बिकॉज डिटेलिंग ज्यादा कवर नहीं हो पाती है। हम अपने एलिवेशंस के जो भी डिटेल्स होते हैं, जो भी टेक्सचर्स होते हैं, वो हम लोग नहीं देख पाते हैं। सो अगर आपको यार वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना। अगर आपकी कोई स्पेशल वीडियो है, कोई रिक्वेस्ट डालना चाहते हो, वो भी कमेंट जरूर करना। सो जब तक के लिए चलते हैं, thank you for watching this video, good bye.